हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आपको आपके सामने अभी दो पैरों वाला जानवर दिखाई दे रहा होगा। अभी आप सोच रहे होंगे कि ये दो पैरों वाला जानवर कौन है। तो हमारी जीव विज्ञान में सिर्फ दो ही कैटेगरी है, या तो पादप या जंतु। तो चाहते हुए या ना चाहते हुए आप जंतु कैटेगरी में ही आते हैं। तो हम, सॉरी हम बोला मैंने, हम कौन है यहाँ पे? मैं और ये कौन, जानते हैं ये कौन है? चलिए देखते हैं इनको। इनका नाम है माइक्रोस्कोप या सूक्ष्मदर्शी, जो आपने कभी अपने स्कूल की प्रयोगशालाओं में, लैब में या टीवी पे वीडियो में कहीं तो देखा होगा। क्या है, सारी ही जितनी भी आप विज्ञान पढ़ते हैं, चाहे वो रासायनिक विज्ञान हो यानी केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, बायोलॉजी हो, सबका आधार यही है। यही बताते हैं हमें कि कौन कैसा दिखता है, किसको कैसे इलाज करना है, और जितना सब कुछ भी हम पढ़ते हैं वो इन्हीं की वजह से है। तो आप सोच रहे होंगे अच्छा सारे फसाद की जड़ यही है, लेकिन ये फसाद नहीं, ये इलाज है जिससे आज हम यहाँ तक पहुँच पाए हैं। तो हम यानी मैं और ये मिलकर, और आप भी हमारे साथ मिलकर पढ़ेंगे इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बायो, और उसको एक बोरिंग सब्जेक्ट से एक धमाकेदार इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट बनाएंगे। तो शुरू करते हैं बायो की क्लास का उद्घाटन। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ बतानी है जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आपने ये तो हमेशा से सुना है कि सारी जीव कोशिकाओं की इकाई जो है वो कोशिका होती है, ठीक है, लेकिन क्या आपने कभी उस कोशिका को देखा है कि वो कैसी दिखती है? तो चलिए शुरू करते हैं कि कोशिका कैसी दिखती है। लेकिन जैसे हर चीज़ से पहले हम श्री गणेश का नाम लेते हैं, तो यहाँ हमारा आधार है कोशिका। तो चलो शुरू करते हैं। जय कोशिका मैया। चलिए दिखाते हैं आपको कोशिका। चलिए, तो जैसे कि हम कोशिका देखने वाले हैं आज, तो क्या करना होगा, हम हमारी कोशिका देखेंगे सबसे पहले। और कहाँ से ले सकते हैं, वैसे तो बहुत सी जगहों से आप कोशिका ले सकते हैं, लेकिन सबसे इजी जो दिखेगी आपको वो आपकी Cheek Cells होगी, यानी गाल की कोशिकाएं होंगी। तो उसकी स्लाइड हम देखेंगे कि, कि वो कैसी दिखती है। तो क्या करना होगा इसके लिए, सबसे पहले हम एक स्लाइड लेंगे जो कि कुछ ऐसी दिखती है, ठीक है। इस स्लाइड को हम यहाँ पे रखेंगे और इस पर एक ड्रॉप पानी डाल देंगे, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमारी कोशिकाओं को निकालना है। कैसे निकालेंगे कोशिका? जो आपका चिक होता है उसकी कोशिकाएं बहुत सॉफ्ट होती है, धीरे से, बिल्कुल ज़्यादा नहीं रगड़ना है। आप इसको खोलेंगे और यहाँ से कुछ कोशिकाएं निकाल लेंगे। अब हमारी कोशिकाएं इस पर आ चुकी है। अब क्या करना है, हमें स्टेनिंग करनी है, यानी इसे अभिरंजित करना है। क्यों करना है? क्योंकि कोशिकाएं बहुत ही सॉफ्ट होती है और माइक्रोस्कोप में इतनी इजीली दिखती नहीं है, तो उसको थोड़ा प्रभावित करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें स्टेनर मिलाएंगे। स्टेनर जो मिलाते हैं या अभिरंजक जो मिलाते हैं, हम वो मिथाइलिन ब्लू मिलाते हैं, क्योंकि जितनी भी एनिमल कोशिकाएं यानी जो जंतु कोशिकाएं होती है वो इसी से अभिरंजित होती है। चलिए, एक ड्रॉप हमारी जो पानी की ड्रॉप है उसमें हम क्या करते हैं, मिथाइलिन ब्लू मिक्स कर देते हैं।
अब हमें इसे 20 सेकेंड के लिए छोड़ देना है ताकि ये अच्छी तरह से स्टेन हो जाए। वेट करते हैं थोड़ा। अब हमें 20 से 30 सेकंड्स हो चुके हैं, हमारी जो सेल्स हैं, कोशिकाएं, वो अच्छी तरह से अभिरंजित हो चुकी हैं। क्या करना है, अब हमें एक कवर स्लिप लेनी है और इसे निडल की हेल्प से, बिल्कुल भी इसमें एयर बबल या हवा नहीं जानी चाहिए, ठीक है, हम इसको निडल की हेल्प से यहाँ पे प्लेस कर देंगे। अब क्या करना है, जो एक्स्ट्रा स्टेनिंग बाहर निकली हुई है, अभिरंजक बाहर निकला हुआ है, इसे हम टिश्यू पेपर से या आपके पास कॉटन हो तो उससे आप क्या कर सकते हैं, ब्लॉट कर सकते हैं इसको। तो हमारी स्लाइड अब रेडी हो गई है माइक्रोस्कोप में देखने के लिए। देखते हैं चलिए कि हमारी कोशिकाएं हैं, मीन्स जो चिक कोशिकाएं हैं, वो कैसी दिखती है। हमारी कोशिकाएं अब दिखने लग गई है। अब आप सोचोगे मैंने ये चश्मा क्यों उतारा है, क्योंकि हर किसी की आइज़ जो होती है वो अलग-अलग पावर की होती है, मीन्स सबकी क्षमता अलग-अलग होती है और हमें ये पावर से इसे एडजस्ट करना पड़ता है। अब हम माइक्रोस्कोप को और ज़्यादा मैग्नीफाई करके देखेंगे, 45 करके देखेंगे, ताकि आपको सेल का जो न्यूक्लियस है वो भी अच्छी तरह से दिखाई दे और सेल के बाहर की जो सेल मेम्ब्रेन यानी कोशिका झिल्ली होती है वो भी अच्छे से दिखाई देगी। तो चलिए देखते हैं कैसी दिखती है अब कोशिका। तो बच्चों देखिए आपने कि कैसी दिखती है हमारी जो ये चिक सेल है या गाल की कोशिका है या जिसको जंतु कोशिका कहते हैं वो कैसी दिखती है। हाँ, वो बिना शेप की दिखती है क्योंकि चिक सेल का कोई फिक्स शेप या आकार नहीं होता, वो कभी गोल भी हो सकती है, हेक्सागोनल भी हो सकती है। तो इस वीडियो में हमने देखी जंतु कोशिका। अगले वीडियो में हम क्या देखेंगे? अगले वीडियो में हम डायनासोर देखेंगे। नहीं, डायनासोर हम नहीं देख सकते माइक्रोस्कोप में, अभी थोड़ा सा ये प्रॉब्लम है हमारा, फिर भी कभी कोशिश करेंगे, शायद कहीं मिल जाए तो मैं आपको दिखा दूंगी। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि पादपों की कोशिकाएं कैसी दिखती है और उसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा अगले वीडियो का। तो चलिए बाय।